To my YouTube channel pharmacy teaching में आपका स्वागत है। Today we are study about most important question first semester HAP B pharmacy का हम लोग देखेंगे आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो फ़र्स्ट सेमेस्टर में है एच ए पी का Human Anatomy एंड Physiology का है। जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम लोग डिस्कस करेंगे आज। और इसका मैं अभी तो सिर्फ क्वेश्चन है, इसका आंसर भी प्रोवाइड मैं कर दूंगा। हम लोग देखते हैं सबसे पहले, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें वन टू फिफ्थ तक कवर है। तो हम लोग सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पज से। तो हम लोग फर्स्ट देखते हैं definition, define cell, draw and well label diagram of cell with its organelles, या ऑर्गेनेल्स या पार्ट्स भी बोलते हैं इसको, and also write its function. बोल रहा है कि सेल क्या है उसको डिफाइन करना है सेल को, और उसका डायग्राम बनाना है, उसको लेबल करना है, ठीक। उसके बाद से जितने भी ऑर्गेनेल्स है उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, उसके बाद से राइबोसोम हो गया, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, सभी का पूरा प्रॉपर उसको डिफाइन करना है। दस नंबर में इसमें पूछा जाता है, और इसका पार्ट्स या पार्ट्स उसी को बोलते हैं, और उसका फंक्शन क्या है, उसका फंक्शन को भी, उसके फंक्शन को भी लिखना है, डिफाइन करना है। उसके बाद से ये क्वेश्चन पूछेगा, या उसके बाद से ये पूछ सकता है write a notes on cell cycle. Cell cycle होता है जैसे माइटोसिस होता है, मियोसिस होता है, सेल रिप्लिकेशन होता है, डुप्लीकेशन होता है, माइटोसिस मियोसिस होता है, उसमें ये पूछ सकता है उसका सेल साइकिल ये पूछेगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है या ये पूछ सकता है, दोनों में से कोई एक पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद से हम लोग देखते हैं नंबर थर्ड, थर्ड क्वेश्चन है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। Explain transport mechanism across plasma membrane. Transport, first degree transport बोलते हैं इसको। एक्सप्लेन ट्रांसपोर्ट या mechanism across plasma membrane. Plasma membrane से किस तरीका से आयन और केटाइन इन सब का मतलब कैल्शियम हो गया, उसके बाद से पोटेशियम हो गया, किस तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है, उसको मैकेनिज्म को, उस मैकेनिज्म को हम लोग को एक्सप्लेन करना है। उसके बाद से उसका मैकेनिज्म भी <coughs> बताना है मेम्ब्रेन के अंदर मैकेनिज्म कैसे मैकेनिज्म होता है। उसके बाद से नंबर फोर्थ हो गया, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, डिफाइन होम्योस्टेसिस। उसके बाद से है explain positive and negative feedback. Homeostasis जो ब्रेन और बॉडी को जो कंट्रोल करके रखता है उसको होम्योस्टेसिस, और उसके बाद से एक्सप्लेन करना पॉजिटिव एंड निगेटिव फीडबैक और mechanism, mechanism system with example, example भी देना है इसमें, ठीक। उसके बाद से हो गया नंबर फिफ्थ क्वेश्चन हो गया डिफाइन टिश्यू। जितने भी टिश्यू है, सेल है, ये सब ऑर्गन, ये सबसे किस तरीके से बनता है, टिश्यू कहाँ बना रहता है, उसको पूरा डिफाइन करना है। उसके बाद से राइट क्लासिफिकेशन, इसका क्लासिफिकेशन भी करना है। उसके बाद से write details notes on the connective tissue या एपिथेलियल टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू के बारे में भी एक्सप्लेन करना है <clears throat> डिटेल, और उसके बाद से एपिथेलियल टिश्यू के बारे में, या इसको एपिथेलियल टिश्यू भी बोलते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हम लोग आए यूनिट सेकेंड में। यूनिट सेकेंड से क्या क्या पूछा जाता है, हम लोग देखते हैं unit second. Write a note on structure and function of skin. हम लोग देखते हैं कि इसमें एक क्वेश्चन है स्ट्रक्चर, स्किन का स्ट्रक्चर और उसका फंक्शन, स्किन का फंक्शन क्या होता है और स्ट्रक्चर क्या रहता है। जैसे हो गया integumentary system, integumentary system, integumentary system में इसमें आता है।
इसका structure and function note, note बनाना है, मतलब इसमें वो पूछेगा पाँच नंबर में पूछेगा, नोट उस पर नोट लिखना है। उसके बाद से ये दस नंबर में पूछ सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। डिफाइन स्केलेटल सिस्टम, जितना भी स्केलेटल सिस्टम है बोन उनके बारे में है वो बताना, बॉडी में कितने बोन होते हैं, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, पूरा क्या काम करता है, कहाँ से कहाँ ज्वाइंट रहता है, किस जगह से, वो सब है। राइट फीचर्स, उसका फीचर्स क्या है, उसका फंक्शन क्या है, ठीक, बोन्स और एक्सियल और appendicular skeletal system, appendicular skeletal system भी डिफाइन करना है। उसके बाद से हम लोग देखते हैं नंबर थर्ड का क्वेश्चन, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। Classify skeletal system, discuss about the structure and function of vertebral column of skull और लॉन्ग बोन। स्कल बोला जाता है इसको खोपड़ी को, जो सर जिसको बोलते हैं खोपड़ी, वो हो गया। वर्टिब्रल कॉलम जो पीठ की रीढ़ है उसको वर्टिब्रल कॉलम पूरे एक्सप्लेन करना है, और स्केलेटल सिस्टम जो है ऑल्सो डिफाइन करना है, skeletal system discuss about the ये। उसके बाद हम लोग देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Explain the physiology of muscle contraction. Muscle contraction किस तरीके से होता है, स्मूथ मसल हो गया, स्मूथ मसल, उसके बाद से कार्डियक मसल हो गया, उसके बाद से अलग अलग मसल सब, उसका Physiology क्या है और कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, इसका Physiology क्या है उसका और कॉन्ट्रैक्शन किस तरीके से होता है, उसको भी एक्सप्लेन करना है। और उसके बाद से हम लोग देखते हैं पांचवा क्वेश्चन है, define and classify joints, write about synovial joint with the help of diagram. मतलब इसको डिफाइन करना है, जितने भी ज्वाइंट सब हैं, नी ज्वाइंट हो गया, साइनोवियल ज्वाइंट हो गया जिसको बोन एंड सॉकेट ज्वाइंट भी बोलते हैं, वो ज्वाइंट सब हो गया, जितने भी ज्वाइंट है उसको, फिर उसके बाद एक्सियल ज्वाइंट हो गया जो हेड और इसके बीच वर्टिब्रल के बीच है, उसको डिफाइन करना है और क्लासीफाई करना है। और जो एक्सप्लेन डिटेल में है साइनोवियल जो है उसका डायग्राम भी बनाना है, उसको एक्सप्लेन भी करना है साइनोवियल ज्वाइंट को। उसके बाद हम लोग यूनिट थर्ड देखते हैं। यूनिट थर्ड में ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। डिफाइन ब्लड, ब्लड को डिफाइन करना है और write about composition and function of blood. इसका कंपोजिशन किस किस से बन के मिल मिल के बना रहता है, डब्ल्यू बी सी हो गया, आर बी सी हो गया, उसके बाद से प्लेटलेट्स हो गया, ये सब किस किस से बना रहता है उसको पूरा को, पूरे डिफाइन भी करना है, उसके बाद से उसके फंक्शन को भी लिखना है इसका। ओके, उसके बाद से हम लोग देखते हैं नंबर इसका यूनिट थर्ड का नंबर सेकंड क्वेश्चन, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। डिफाइन ब्लड कोगुलेशन, मतलब ब्लड किस तरीका से जमता है बॉडी में, क्लॉट किस तरीका से होता है, ब्लड जब अगर हम लोग को कट लग जाता है कहीं स्किन पे तो किस तरीका से वो <clears throat> प्रोटेक्ट करता है और वो ब्लड क्लॉट करता है, किस तरीके से ब्लड रुकता है, उसको हम लोग को डिफाइन करना है कोगुलेशन को, define blood coagulation. And homeostasis, इसमें भी होम्योस्टेसिस मेंटेन मतलब किस तरीके से ज़्यादा हो गया, अगर ज़्यादा हो गया तो उसको कम करना, कम हो गया तो ज़्यादा करना है, उस तरीके से हो गया। उसके बाद write in details about the different stage involve in blood coagulation, और ब्लड कोगुलेशन में कौन कौन से स्टेप है, मतलब ब्लड क्लॉट होने में कौन सा कौन सा स्टेप इन्वॉल्व होता है वो भी डिफाइन करना है। जैसे थ्रोम्बिन हो गया, थ्रोम्बिन से प्रोथ्रोम्बिन हो गया, प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बनता है, उसके बाद से फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन से प्रो, प्रो, ये इस पूरा ये है मतलब मैकेनिज्म, इसको बाद में डिफाइन हम लोग प्रोवाइड कर देंगे इसका आंसर भी इस तरीका से। उसके बाद से हम लोग एक इसमें नोट मतलब ये जो दो नंबर या पाँच नंबर के हिसाब से पूछ लिया जाता है नोट सब। इसमें A B O blood group, इसमें A B O blood group define करना है, उसके बाद से सिस्टम इसका जो है ब्लड ग्रुपिंग किस तरीके से होता है वो हो गया, और आर एच फैक्टर को भी डिफाइन करना है, आर एच फैक्टर क्या हो गया, R H factor positive negative. उसके बाद से <clears throat> उसके बाद से इसका formulation of formulation of H B H B का मतलब हो हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन किस तरीके से फॉर्मेशन होता है। उसके बाद से एनीमिया क्या है, एनीमिया को भी डिफाइन करना है, शॉर्ट नोट्स में लिखना है, हम लोग आप आगे यूनिट में देखते हैं। थर्ड यूनिट में ये क्वेश्चन और है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Write a note on lymphatic system. Lymphatic system क्या होता है उसमें उसको भी एक्सप्लेन करना है। जैसे इसमें आ जाता है लिम्फ नोड आ गया, लिम्फ सर्कुलेशन आ गया, एंड फंक्शन आ गया, किस तरीके से फंक्शन करता है, लिम्फ नोड का काम क्या रहता है, वो हो गया। उसके बाद हम लोग यूनिट फोर्थ में देखते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Explain the structure and function of sympathetic and parasympathetic nervous system. Sympathetic and parasympathetic nervous system के बारे में देखते हैं, इसमें भी पूरे एक्सप्लेन करना है इसका। उसके बाद से ये पूछ सकता है, या उसके बाद नहीं तो अगर वो नहीं पूछा तो ये पूछ सकता है, define PNS, peripheral nervous system. Peripheral nervous system हो गया पीएनएस के फुल फॉर्म, ठीक। उसके बाद से इसमें है difference between sympathetic sympathetic and parasympathetic nervous system. इसको डिफरेंस दोनों में डिफरेंस बताना है, sympathetic sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. उसके बाद से write structure and function of eye और एयर, एयर और आई के बारे में लिख देना, या अगर ये नहीं पूछेगा तो ये पूछ सकता है write mechanism of physiology of vision and hearing. Vision वही हो गया, मतलब देखने किस तरीके से देखते हैं, आई के बारे में हो गया, हेयरिंग हो गया, किस तरीका से हेयरिंग एयर किस तरीके से कंट्रोल करता है, हेयरिंग का काम करता है, बैलेंसिंग का भी काम करता है एयर। उसके बाद से हो गया, या थर्ड क्वेश्चन हो गया, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, write a note on spinal cranial nerves. Spinal and cranial nerve में पूरे राइट ए नोट लिखना है स्पाइनल नर्व में और क्रेनियल नर्व दोनों। उसके बाद से फिफ्थ यूनिट में देखते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Explain the anatomy and physiology of heart. Anatomy and physiology heart किस तरीके से वर्क करता है, इसका एनाटॉमी कहाँ पे है, किस जगह से है, और Physiology किस तरीके से वर्क करता है, ठीक। उसके बाद से हम लोग देखते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट ए नोट्स ऑन, इस पर नोट्स लिखना है, ये भी दो नंबर या पाँच नंबर में पूछ सकता है। ईसीजी क्या ईसीजी क्या होता है, ठीक, विथ डायग्राम के साथ लिखना है, और कार्डियक आउटपुट क्या होता है उसको, कार्डियक आउटपुट और कार्डियक साइकिल, कार्डियक साइकिल क्या होता है, ये ईसीजी हो गया, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम हो गया, इस तरीके से इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ हो गया, जिस तरीके से हम लोग चेक करते हैं हार्ट का, हार्ट बीट को। उसके बाद से ये एक हो गया थर्ड, थर्ड क्वेश्चन इसका आ गया, explain the details about regulation of blood pressure. Blood pressure को किस तरीके से रेगुलेट किया जाता है उसको एक्सप्लेन करना है। और लास्ट लास्ट क्वेश्चन हो गया, write about structure and function of blood vessels. Blood vessels artery vein हो गया, उसके बाद से सुपेरियर वेन हो गया, सुपेरियर वेन का किस तरीके से वर्क करता है वो उसको डिफाइन करना है, स्ट्रक्चर भी बनाना है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट में, और इसका आंसर भी प्रोवाइड करेंगे। अगर आप लोग को अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Okay, thank you.